आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही tasty और शानदार लौकी के हलवे की रेसिपी, जो कि बिना तामझाम झटपट से बनाएँगे 10 मिनट में। इसे हमने BinamawaBinakhoyalaukihalwa और बिना घिसे बनाया है। बिल्कुल हलवाई जैसा टेक्सचर और टेस्ट, बिल्कुल दानेदार खाने में। ऐसा लगेगा ही नहीं कि आपने इसे बिना घिसे और BinamawaBinakhoyalaukihalwa के बनाया है। तो चलिए फिर हलवाई जैसा टेस्ट वाला हलवा झटपट से बनाएँगे। मगर इसके पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए देखते हैं हलवे में क्या-क्या लगने वाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब? देखिए आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही tasty और शानदार lauki ka halwa। इसके लिए हमने ये एक किलो लौकी ली है और इसको अच्छे तरीके से धो करके पोंछ लिया है। अब हम इसके सारे छिलके निकाल लेंगे। तो सारी लौकी को हमने छील लिया है। अब लौकी का जो सबसे मेन पॉइंट होता है, हमें इसे घिसना पड़ता है। यही एक ऐसा पॉइंट होता है जो हमें बहुत ही मुश्किल लगता है। और भुनाई तो एक तरफ है, पहले इसे घिसो फिर इसकी भुनाई करो। तो आज हम आपको एकदम सिंपल तरीके से बना बताएँगे कि बिना घिसे हम हलवे को कैसे बना सकते हैं। तो ग्रेटर को रख दीजिए साइड में और अब हम लेंगे छुरी। जी हाँ, छुरी की मदद से इसके पतले पतले स्लाइस कर लेंगे, टुकड़े कर लेंगे। और हमेशा इस तरीके से अगर हम हलवा बनाएँगे ना बिना घिसे, तो हमें ऐसी पतली वाली दूधी लेनी है। इसके अंदर जो है बीज बहुत ही कम होते हैं, सफ़ेद वाला पार्ट बहुत ही कम होता है, तो ये हम निकालेंगे नहीं। अगर आपकी बड़ी वाली साइज़ की दूधी होगी तो आपको सफ़ेद पार्ट जो है निकालना पड़ेगा। तो इस तरीके से इसके गोल गोल टुकड़े कर लेंगे। इस तरीके से सारे टुकड़े कर लिए हैं लौकी के, देखिए। और अब हम इसे बनाएँगे झटपट से। तो यहाँ हमने कुकर ले लिया है, कुकर को गरम कर लेंगे और इसमें डालेंगे वन थर्ड कप देसी घी। अच्छे तरीके से साफ कर कर डालेंगे।
घी गर्म हो गया है, अब हम इसमें डालेंगे ड्राई फ्रूट्स। तो आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद हो आप डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो ड्राई फ्रूट्स जो है फ्राई हो गए हैं, अब हम इसे निकाल लेंगे। ड्राई फ्रूट्स को निकाल लिया है। अब इसी कुकर में हम डालेंगे लौकी और लौकी को अच्छे तरीके से चलाते हुए हम फ्राई करेंगे घी के साथ। इसके, इसका जो है बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आएगा जब हम इसको घी में फ्राई करेंगे ना, बिल्कुल हलवाई जैसा जिस तरीके से शादियों में बनता है उसी तरीके से इसका फ्लेवर आने वाला है। लौकी को फ्राई करते हुए हम इसमें डालेंगे पाँच से छः हरी इलायची। तो ये पाँच हरी इलायची डाल दी है। आप चाहे तो इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं। और उसको अच्छे तरीके से चलाते हुए हम फ्राई करेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे वन थर्ड कप दूध पर से निकली हुई मलाई। मलाई डाल देंगे और इसे अच्छे तरीके से मिला चलाते हुए जो हम मिक्स कर देंगे ताकि मलाई जो है मेल्ट हो जाए। तो देखिए चलाते हुए मलाई जो है मेल्ट हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे वन थर्ड कप दूध। दूध डाल दिया है। अब हम इसका ढक्कन लगा देंगे और इसे तीन सीटी आने के बाद में हम इसे पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पर कुक करेंगे। और इसके बाद में इसका सारा जो है स्टीम निकलने के बाद में हम ढक्कन को खोल लेंगे। लौकी के पकने तक हम छेना बना करके रेडी कर लेंगे। साढ़े सात सौ एम एल दूध को गर्म होने के लिए रख दिया है। दूध में उबाल आना शुरू हो गया है। अब हम एक कटोरी में एक टीस्पून विनेगर और दो से तीन स्पून पानी डाल करके मिक्स कर लेंगे और उसे दूध में डाल देंगे। देखिए इस तरीके से मिक्स कर लिया है विनेगर और पानी को और इसे हम डालेंगे दूध में। इस तरीके से थोड़ा थोड़ा कर कर डालेंगे और इसे चम्मच से चलाते हुए देखिए इस तरीके से चम्मच चलाएंगे ना तो हमारा छेना देखिए तैयार हो गया है। अगर हम हलवे के लिए ज़्यादा देर दूध को कढ़ाएंगे और फिर उसे पकाएंगे ना तो बहुत टाइम लगता है। इस तरीके से छेना बनाकर डालेंगे ना तो बहुत ही जल्दी हमारा हलवा बन करके तैयार हो जाता है। तो छेना बन गया है। अब हम इसका सारा पानी जो है स्ट्रेनर में निकाल लेंगे।
तो छेने का सारा पानी हम स्टेनर में निकाल लेंगे। तो सारा पानी निकाल लिया है। अब हम इसमें डालेंगे ठंडा पानी। ठंडा पानी डालने की वजह से जो है छेने में से सारी खटास जो है विनेगर की निकल जाएगी। और देखिए हमारा छेना जो है बनकर के तैयार हो गया है। और जो छेने का इस तरीके से पानी बच जाता है ना तो उसे हमें फेंकना नहीं है। इससे आप आटा गूंद सकते हैं। इससे रोटी बहुत ही tasty और सॉफ्ट बनकर के तैयार होती है। कुकर का ढक्कन खोल लिया है और देखिए लौकी जो है एकदम सॉफ्ट हो गई है। इसे चम्मच से इस तरीके से दबाते हुए पकाएंगे। और यहाँ एक मैशर ले लिया है और मैशर की मदद से हम इसे इस तरीके से मैश कर लेंगे। मैश करने की वजह से पता ही नहीं चलेगा कि हमने हलवे को बिना घिसे बनाया है। बहुत ही अच्छा टेक्सचर आएगा मैश करने की वजह से। लौकी को अच्छे तरीके से मैश कर लिया है। देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा ग्रीन फ़ूड कलर। हलवाई भी इसी तरीके से लौकी के हलवे में फ़ूड कलर डालते हैं। इससे हलवे का बहुत ही बढ़िया कलर आता है। देखिए कितना बढ़िया कलर आया है हलवे में। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे शक्कर। तो शक्कर हम डालेंगे वन थर्ड कप भरकर। शक्कर आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं और अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। शक्कर के डालने की वजह से देखिए कितना बढ़िया शाइन आया है हलवे में, बहुत ही अच्छी चमक आ गई है। मगर इसके साथ ही काफ़ी मॉइस्चर भी आ गया है, तो इसे हम चलाते हुए सुखा लेंगे। तो चलाते हुए हमने शक्कर का सारा मॉइस्चर जो है सुखा लिया है। अब हम इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून भरकर मिल्क पाउडर। तो ये टोटली ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालिए वरना स्किप कर लीजिए। और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है हलवे में। अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे ड्राई फ्रूट्स और थोड़े से गार्निशिंग के लिए बचा लेंगे। और आप डालेंगे सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स छेना। तो छेने को हमेशा लास्ट में डालना है। अगर हम इसे ज़्यादा देर पकाएंगे ना तो इसका टेक्सचर जो है एकदम रबड़ जैसा हो जाएगा। तो हम छेना डालने के बाद जो है इसे सिर्फ पाँच मिनट कुक करेंगे। छेना डालने की वजह से देखिए इसका टेस्ट और टेक्सचर जो है ना बिल्कुल हलवाई जैसा, और जिस तरीके से शादियों में हलवा बनता है ना उसी तरीके से इसका टेस्ट और टेक्सचर बन जाएगा। देखिए एकदम दानेदार जो है हमारा हलवा बनकर के तैयार हो गया है। बहुत ही बढ़िया देखिए कलर आया है।
इसमें डाल देंगे तीन से चार ड्रॉप जो है रोज़ वाटर के। आप चाहे तो रोज़ एसेंस भी डाल सकते हैं। इससे एकदम बढ़िया खुशबू आएगी हलवे में। तो अब हमारा हलवा जो है एकदम रेडी हो गया है। फ्लेम को बंद कर देंगे और हलवे को निकाल लेंगे। तो हलवे को निकाल लिया है और इसे गार्निशिंग कर लेंगे ड्राई फ्रूट से। तो ड्राई फ्रूट डाल दिया है। थोड़ी सी टूटी फूटी डालेंगे। रेड ग्रीन आपको जो भी पसंद है आप डाल सकते हैं। अब हम इस पर डालेंगे किशमिश और थोड़ा सा छेना डाल देंगे जो हमने बचा लिया था। तो देखिए लग रहा है ना एकदम मज़ेदार और tasty जायकेदार हलवा जिस तरीके से शादियों में और हलवाई लोग बनाते हैं। तो चलिए गुलदस्ता इसे टेस्ट कर कर बताएँगे हलवा कैसे बना है। तो चलिए गुलदस्ता आपको टेस्ट कर कर बताएँगे कि हमारा हलवा कैसे बना है।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब?
तो गुलदस्ता आपको टेस्ट कर कर बताएँगे कि हलवा जो है कैसे बना है। तो ये लो गुलदस्ता।
हम्म। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्म। सो यम्मी, एकदम tasty, एकदम tasty दूधिया का हलवा। तो भी आ जाइए खाने के लिए।
देखिए गुलदस्ता आपको भी बुला रहे हैं खाने के लिए और हलवा जो है एकदम हलवा हमारा एकदम रेडी है। बहुत ही tasty और शानदार हलवा बनकर के तैयार हो गया है। बिना घिसे और BinamawaBinakhoyalaukihalwa के हमने ये हलवे को बनाया है। तो हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा कि हलवा कैसे बना है।
और इसको लाइक करिएगा और कमेंट करना भूलिएगा मत।
और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और दुआओं में हमें याद रखिए।
अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़।